नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Dream Guruji 2.0 पर। और इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं वुमेन्स प्रीमियर लीग का इलेवेंथ नंबर मैच जो खेला जाएगा UP women's versus Royal Challenger Bangalore women's की टीमों के बीच, उसके बारे में। तो दोस्तों देखिए यूपीडब्ल्यू वर्सेस आरसीबीडब्ल्यू की टीमों के बीच जो हम कंपैरिजन करते हैं दोनों टीमों के बीच, तो देखिए दोनों का इक्वल लेवल का परफॉर्मेंस इस वाले सीजन में रहा है। दोनों ने चार चार मैचेस खेले हैं और दो दो विन और दो दो लॉस किए हैं। तो यहाँ पे दोनों टीमों की तरफ से प्लेयर्स का सिलेक्शन काफी ज्यादा कंफ्यूजिंग रहने वाले, काफी सारे बड़े प्लेयर्स दिखेंगे आपको दोनों टीमों में, लेकिन उनमें से बढ़िया चॉइसेस आपके लिए फैंटेसी वैल्यू के हिसाब से कौन से प्लेयर रहेंगे वो सारी चीजें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ साथ देखेंगे सेफ कैप्टन वीसी की चॉइसेस और यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन आप इस वाले मैच में कौन से प्लेयर को ट्राई कर सकते हो। चार मार्च को शाम के सात बजकर तीस मिनट पे same ground M Chinnaswamy stadium Bengaluru में ये इस सीजन का लास्ट मैच रहेगा। उसके बाद से मैच है वो शिफ्ट हो जाएंगे, तो यहाँ पे लास्ट वाला मैच रहेगा। बहुत सारे मैचेज होने के बाद पिच है वो स्लो डाउन होगा या फिर किस तरह का बिहेव करेगा वो सारी चीजें देख लेंगे इस वीडियो में। बारी बारी से देखेंगे, सबसे पहले मैच डिटेल, फिर pitch report, recent matches, head to head matches देखेंगे, इसके अलावा वेन्यू स्टैट्स, लास्ट पांच मैच की परफॉर्मेंस और उसके बाद देखेंगे लास्ट में स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन। लेकिन फाइनल टीम दोस्तों आपको यहां पर मिलेगा। ये अपना टेलीग्राम है, ज्वाइन करने के लिए नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है ब्लू कलर का, उस लिंक पे क्लिक करके आप टेलीग्राम से ज्वाइन कर लो, या फिर सब, अ, सीधा टेलीग्राम में जाके आपको देखो यहाँ पे ना टेलीग्राम में यहाँ पे इस तरह से एक सर्च का ऑप्शन दिखेगा, उस सर्च के ऑप्शन पे जाके क्लिक करके आपको लिखना है स्मॉल लेटर में at the rate Dream Guruji double three. ऐसा करने आप, आपको थर्टी सेवन और थर्टी एट थाउजेंड के बीच में सब्सक्राइबर वाला चैनल दिखेगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा और विनिंग एक बार जरूर चेक कीजिएगा, वहां पे जाके वन साइडेड क्लीन स्वीप जा रहे हैं सभी के सभी match. Head to head match में तीन मैच हुए दोनों टीमों के बीच, दो आरसीबी ने और एक यहाँ पे यूपी ने विन किया है। तो हेड टू हेड में देखिए आरसीबी के आंकड़े थोड़े से ज्यादा बेटर रहे कंपेयर टू यूपी वुमेन्स का। बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट। तो एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में देखिए पहले एक पिच यूज किया गया था, वो धीरे धीरे स्लो डाउन हो गया था। उसके बाद आधे मैचेस होने के बाद फिर नया पिच यूज किया गया, उस पर धीरे धीरे मैच है वो स्लो डाउन हो गया, तो ठीक उस पिच पे ये लास्ट वाला मैच रहेगा, तो रन्स कम बने के चांसेस रहेंगे। एवरेज स्कोर यहाँ पे 147 का है और मान के चलो डेढ़ सौ या उससे नीचे का ही स्कोर आपको देखने को मिलेगा। टोटल नौ मैचेस में देखिए दो फर्स्ट बैट ने और सात सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने मैचेस विन किए। ड्यू फैक्टर एक बड़ा रीजन रहता है और अंडर लाइट बैटिंग करना भी इजी रहता है। सेकंड इनिंग में ड्यू आ जाता है तो बैटिंग वैसे भी इजी रहेगा, क्योंकि बॉलर्स हैं वो सही ठिकाने पे बॉल नहीं डाल पाते हैं और स्पिनर्स हैं वो सही तरीके से ग्रिप नहीं करवा पाते हैं बॉल को। रन स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो मोस्टली देखिए 170 से नीचे का स्कोर मोस्टली सात बार बना है इन नौ मैचेस में, तो ज्यादा रन आपको नहीं बनते हुए दिखे। तो ऑलराउंड जो प्लेयर है ना उनके कैप्टन बीसी की चॉइसेस यहाँ पे अच्छी रहेगी। लास्ट के तीन मैचेस की बात करें तो देखिए 29 फरवरी को मैच हुआ था, एक सौ चौरानवे बना, फिर पीछे बैटिंग करने वाला टीम यही आरसीबी था, एक सौ उनहत्तर कर दिया था।
चार स्पिनर्स को और नौ विकेट यहाँ पे पेसर गेंदबाज निकाल के गए। ये फ़र्स्ट टाइम यूज़ हुआ था विकेट। उसके बाद चलते हैं। तो देखिए, एक तारीख को 142 बना, फिर 143 आसानी से चेज डाउन हो गया था क्योंकि 150 से नीचे के स्कोर में प्रेशर नहीं रहता है सेकंड इनिंग में। छह स्पिनर्स को दो विकेट मात्र पेसर गेंदबाज निकाल के गए। फिर आरसीबी ने 131 किया, एमआई ने इजी विन किया 133 करके, तीन स्पिनर्स के और छह विकेट पेसर गेंदबाज की। यहाँ पे फिर से रन कम हुए हैं और ये वाला मैच है जो आज के दिन खेला जाएगा। तो यहाँ पे देखिए पिच जो है वो और स्लो डाउन हो जाएगा, तो मान के चलो 140 हदबद यही मेरे को लग रहा है कि यही स्कोर बनना चाहिए। स्पिनर्स और पेसर को इक्वल एडवांटेज रहेगा। इन तीन मैच में तेरह स्पिनर्स के हैं और सत्रह विकेट पेसर गेंदबाज के हैं। तो स्पिनर्स और पेसर इक्वल को एडवांटेज रहेगा और बैट्समैन जो टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बैट्समैन वही रन करते हुए दिखेंगे। तो मतलब बैटिंग भी उतना इजी नहीं रहेगा। तो क्या हो गया फिर, एक बैलेंस्ड विकेट हो गया भाई, ठीक है, जहाँ पे ऑलराउंडर्स जो प्लेयर्स है ना उनका इंपॉर्टेंस बढ़ जाता है और वही आपके लिए सीवीसी की बढ़िया चॉइस रहेंगे। ये पिच रिपोर्ट है, फाइनल पिच रिपोर्ट टेलीग्राम में दे देंगे। रॉयल चैलेंजर बेंगलोर प्लेइंग इलेवन यानी बेंगलोर वुमेन प्लेइंग इलेवन में स्मृति मंधाना ओपन करेंगे विद सेफी डिवाइन। इसके बाद आते हैं सोबिनेनी मेघना, Ellyse Perry, Richa Ghosh, Sophie Molineux, Georgia Wareham, Shreyanka Patil, Simran Singh Dal Bahadur, Asha Sobhana और रेणुका सिंह। ये प्लेइंग इलेवन है, ये बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है। मोस्टली ओवर देख लेते हैं इस टीम की तरफ़ से। सोफी डिवाइन के तीन से चार ओवर रहेंगे। एलिसा पेरी कभी कभार दो ओवर के आसपास बॉलिंग कर जाती है या फिर एक ओवर भी मान के चल सकते हो। मोलिन्यू के लगभग चार ओवर कंप्लीट रहते हैं भाई। फिर आती है वारेहम, विकेट टेकिंग गेंदबाज, तीन से चार ओवर का बॉलिंग। श्रेयंका पाटिल का कोई ज्यादा खास नहीं बोल सकते, दो ओवर के आसपास मान के चलो, लेकिन ये पूरे ओवर भी डाल जाती है। बहादुर आशा शोभना से हम ज्यादा ओवर्स की उम्मीद नहीं करेंगे, एक दो ओवर डालना चाहिए। रेणुका सिंह को तीन ओवर्स के आसपास डालना चाहिए। तो इस तरह से इनका बॉलिंग डिवाइडेशन रहेगा। डेथ ओवर्स की कुछ नहीं बोल सकते। वारेहाम है, मोलिन्यू है, ये है रेणुका सिंह, इनमें से दो आपको डेथ में बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। स्मृति मंधाना तीन मैचेस में दो मैच में अच्छा स्कोर किया, दो मैच में फ्लॉप टाइप रही, लेकिन एक कंसिस्टेंट बल्लेबाज है, आप ट्राई कर सकते हो अपनी टीम में। भरोसेमंद प्लेयर, 28 का ओवरऑल अपने कैरियर में एवरेज है। वेन्यू पे चार मैच खेलने के बाद 139 किया है। हेड टू हेड में कोई ज्यादा खास आंकड़े नहीं, तीनों मैच में टोटली फ्लॉप रही है। तो ये ध्यान कर लीजिएगा, स्मृति मंधाना जब भी यूपी के अगेंस्ट में खेलती हैं तो फ्लॉप रहती है। नेक्स्ट है सोफी डिवाइन, अपना काम अभी ठीक ठाक करके जा रही हैं, चाहो तो आप कैप्टन भी बना सकते हो क्योंकि दो और दो से लेकर चार ओवर के बीच में बॉलिंग रहेगा, साथ में ओपन करवा के दे रही हैं, लेकिन अभी तक बल्ला चला नहीं है भैया कुछ ज्यादा खास। सोबिनेनी मेघना ने तीन मैच में अच्छा किया, पिछले मैच में स्टार्ट लिया था लेकिन बड़ी इनिंग में कन्वर्ट नहीं कर पाई थी। ओवरऑल 24 का एवरेज है। हेड टू हेड दो मैच में 39 रन, वेन्यू पे अच्छा स्कोर किया, चार मैच में 136 रन, 45 का एवरेज है, इसी इनसे भी ज्यादा रन किए हैं भैया, ठीक है। सोबिनेनी मेघना ने स्मृति मंधाना से ज्यादा रन किए इस वेन्यू पे खेलते हुए।
मेघना एक ट्रंप पिक बन सकती है। अलीसा पेरी पिछले मैच में देख सकते हो, इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी आपकी टीम में। कैप्टन और वीसी की भी बढ़िया चॉइस रहेगी, प्रेशर वाले गेम में हमेशा उभर के आती है, तभी दुनिया की सबसे बड़ी ऑलराउंडर प्लेयर है। नेक्स्ट है ऋचा घोष, अपनी पावर हिटिंग बल्लेबाजी के लिए जानी जाती है, 75 करके आ रही है पिछले वाले मैच में। यहाँ पे 62 क्या था, 19 है, साथ में विकेट कीपिंग का बैकअप रहेगा, इनमें पावर हिटिंग अवेलेबल है। सोफी मोलिन्यू इंपॉर्टेंट हो जाती है, तीन या फिर चार ओवर डाल के देंगे, एक ओवर डेथ में रहता है, बैटिंग बैकअप दे के जाएंगे। तो ये सारे इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं इस टीम की तरफ से। इनमें से आप मेघना को ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, क्योंकि पिच जो है वो स्लो डाउन हुआ तो वरना विकेट जल्दी फेंक के जा सकती है। अदरवाइज पांच प्लेयर्स हैं वो अपनी टीम में होने चाहिए। वारेहाम एक और बढ़िया चॉइस रहेगी। पिछले मैच में देखिए डेथ में बॉलिंग किया था, दो पॉइंट एक ओवर में एक विकेट और सत्ताईस रन बैटिंग में भी बनाए थे, इंपॉर्टेंट पिक है। श्रेयंका पाटिल के देखो एक ओवर, दो ओवर, तीन ओवर, मतलब ओवर्स का कोई श्योरिटी नहीं और इतनी बड़ी विकेट टेकर भी नहीं है, तो छोड़ सकते हो आसानी से। बहादुर पिछले मैच में एक ओवर मिला इतने मैचेस होने के बाद। आशा शोभना यहाँ पे पांच विकेट थे, बाकी तीन मैच में टोटली फ्लॉप रही, एक आधे विकेट की उम्मीद कर सकते हो, लेकिन देखिए ओवर्स कम हो रहे हैं तो बोल नहीं सकते कितने ओवर इनको मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। रेणुका सिंह ठाकुर को ज्यादा विकेट टेकिंग गेंदबाज है नहीं, यहाँ पे दो विकेट है, बाकी तीन मैच में टोटली फ्लॉप, छोड़ दीजिएगा आसानी से। नडिया डी ला रखे इनके बेंचेस में और वो तो खेल नहीं सकती, पैरी खेलेंगी, डिवाइन खेलेंगी, मोलिन्यू खेलेंगी, तो फिर उनको मौका नहीं मिलेगा भाई, ठीक है। बात करते हैं UP Warriorz playing eleven. Alyssa Healy open करेंगे विद किरण नवगिरे। नेक्स्ट अट्टापट्टू है गैरी सैरिस, हो सकता है अट्टापट्टू से भी ओपन कर सकता है, वैसे नवगिरे हो सकता है वन डाउन आए। गैरी सैरिस है, श्वेता सहरावत, दीप्ति शर्मा, पूनम खेमकार, सीमा ठाकुर, साइमा ठाकुर, सोफी एक्लेस्टन, राजेश्वरी गायकवाड़ और अंजलि सरवानी। प्लेइंग इलेवन ये है, बैटिंग बॉलिंग स्टाइल ये है। मोस्टली ओवर देख लेते हैं, अट्टापट्टू के मान के चलो तीन से चार ओवर रहेंगे, गैरी सैरिस के मान के चलो तीन ओवर्स के आसपास, दीप्ति शर्मा पूरे चार डालेंगे, सोफी एक्लेस्टन पूरे चार डालेंगे, गायकवाड़ पूरे चार ओवर डालेंगे, बाकी का ओवर जो भी बचता है वो अंजलि सरवानी आपको करती हुई दिखेंगे, बाकी किसी के चांसेस है नहीं यहाँ पे बॉलिंग करने के भी, ठीक है। डेथ में कोई भी आ सकता है, एक्लेस्टन कंफर्म है, दीप्ति शर्मा कंफर्म है, बाकी हो सकता है हैरिस भी एक आधा ओवर लेके आ जाए, लेकिन चांसेस बहुत कम है भैया, गायकवाड़ को भी एक आधा ओवर मिल सकता है वैसे, ठीक है। प्लेयर वाइज एनालिसिस में देख लेते हैं। अलीसा हेली दो मैच में लास्ट के 33 33 करवा के, my favourite भाई है 33, ठीक है। दो मैच में करवा के दिया, मैं इस प्लेयर को ड्रॉप नहीं कर सकता, एक कंसिस्टेंट बल्लेबाज, हेड टू हेड में अच्छा परफॉर्मेंस है, तीन मैच में एक सौ दो कर चुके हैं। नवगिरे अपने हिटिंग बल्लेबाजी के लिए जानी जाती हैं, लेकिन पिच जैसे ही स्लो हुआ हो अभी हो गया मान के चलो, तो उतने रन करने के चांसेस नहीं रहेंगे। चमारी अट्टापट्टू एक विकेट टेकिंग गेंदबाज है और साथ में देखिए रिसेंट फॉर्म इनका ये देख सकते हो, पिछले मैच में सत्रह रन बनाए थे, और एक अच्छी बल्लेबाज जिनको आपको अपनी टीम में सीवीसी भी बना सकते हो। गैरी सैरिस कंटिन्यू रन करके जा रही हैं थर्टी एट थर्टी एट सत्रह और यहाँ पर साठ। साथ में बॉलिंग बैकअप भी रहता है, तीन से चार ओवर के बीच में ओवर करती हुई दिखेंगी तो कैप्टनसी की सेफ़ चॉइस में से एक रहेंगी। और बैटिंग में बहुत तगड़ी कंसिस्टेंट और उतनी ज़्यादा पावर हिटर बल्लेबाज। श्वेता सहरावत ने ठीक ठाक दो मैच में किया था, बाकी दो मैच में कोई ज़्यादा खास परफॉर्मेंस है नहीं। एक में बैटिंग नहीं मिला, एक में लास्ट वाले में दो किया था। ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिएगा। दीप्ति शर्मा चार ओवर कंफर्म है, बैटिंग बैकअप रहता है, इनको आप छोड़ नहीं सकते, चाहो तो सीवीसी बना सकते हो। हेड टू हेड वेन्यू इनका देखना है तो आप यहाँ पे देख सकते हो ठीक है। काफ़ी अच्छा तीन मैच में हेड टू हेड में छह विकेट है इनकी। बाकी वेन्यू पे चार मैच में दो विकेट है, सिक्सटी टू रन भी बनाए हुए कैप्टनसी की एक बढ़िया चॉइस है। पूनम खेमकार, साइमा ठाकुर, इनको आप ड्रॉप कर दीजिएगा और अंजलि शर्मानी, इन तीन प्लेयर्स को तो ड्रॉप करना। एकलस्टन विकेट टेकिंग गेंदबाज, जैसा मैंने बताया था ग्रैंड लीग में कैप्टन बनाइएगा। पिछले मैच में तीन विकेट निकाल के गई थी, एक बार फिर से आप कैप्टन और वीसी ग्रैंड लीग में या आप स्मॉल लीग में भी वीसी बना सकते हो। राजेश्वरी गायकवाड़ फ़र्स्ट बॉलिंग करेगी तो अपनी टीम में रखेंगे, सेकंड इनिंग में ड्रॉप कर देंगे। सीधा सीधा फंडा इनका यही रहेगा। मैचेस में कुछ प्लेयर्स को खेलेगा तो इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम में दे देंगे। अब दोस्तों हमने जो भी एनालिसिस किया है प्लेयर्स का प्ले, जैसे रिसेंट फॉर्म हमने देखा है, इस ये जो लीग चली उसमें किस तरह का बैटिंग करते आ रहे हैं, किस तरह बॉलिंग करते आ रहे हैं, वेन्यू पे record, head to head record और इसके अलावा पिच रिपोर्ट, सारा कुछ डिस्कस करने के बाद देख लेते हैं दोस्तों अपना स्मॉल लीग का टीम।
तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में अलीसा हेली और रिचा घोष दो बड़ी प्लेयर्स हैं, दोनों को अपनी टीम में कवर करके चलो। कंटिन्यू दोनों का परफॉर्मेंस अच्छा दिखा है। अलीसा हेली ने दो continue thirty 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 three run करवाए हैं और साथ में विकेट कीपिंग का बैकअप और कभी भी बड़ी इनिंग खेल के जा सकते हैं। ट्रस्टेबल तो नहीं है लेकिन अग्रेसिव टाइप के बल्लेबाज हैं जो साथ में थोड़ी बहुत कंसिस्टेंट भी है। ज़्यादा इनके बारे में बात करने की जरूरत है नहीं, बहुत बड़ा नाम कमाए बैठी है। नीचे मिलेंगे आपको रिचा घोष, बहुत ही यंग टैलेंटेड प्लेयर और इनमें एबिलिटी है कंसिस्टेंसी के साथ साथ पावर हिटिंग की भी। तो दोनों इंपॉर्टेंट बल्लेबाज रहेंगे, दोनों को मैंने अपनी टीम में रख लिया है। विकेट कीपिंग सेक्शन अपना क्लियर है, चलते हैं बैटिंग में। स्मृति मंधाना कंटिन्यू रन्स करते हैं, लास्ट वाले मैच में 11 रन बनाए थे लेकिन उससे पहले अच्छा परफॉर्मेंस दिया था दो मैच में, तो इंपॉर्टेंट बल्लेबाज। नीचे रहेंगे गैरी सैरिस, साथ में बॉलिंग करवा रहे हैं, टू डाउन इनका बैटिंग रहता है और बहुत ही तगड़ी कंसिस्टेंट और पावर हिटर बल्लेबाज जिनमें एबिलिटी है किसी भी टाइम मैच पासा पलटने की। तो खुद में एक विनिंग प्लेयर है, मैच विनर है, तो इनको आप सीधा सीधा अपनी टीम में कैप्टन बना सकते हो। नीचे सोबिनेनी मैगना अपने हिटिंग बल्लेबाजी के लिए जानी जाती हैं, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करती हुई जरूर दिखेंगी, लेकिन अभी पिच जो है वो स्लो हो गया क्योंकि बहुत सारे मैचेज यहाँ पे खेले जा चुके हैं ऑलरेडी। पिछले चार मैचेज में देखो तो धीरे धीरे रन स्कोरिंग वो कम होता जा रहा है, तो इस वाले मैच में भी मैं अंडर डेढ़ सौ की उम्मीद कर रहा हूँ, तो सोबिनेनी मैगना को मैं अपनी टीम में नहीं कवर कर रहा हूँ। नवगिरे ने ओपन जरूर किया है लेकिन उतने ज़्यादा ट्रस्टेबल नहीं है, तो इनके साथ भी मैं अपनी टीम में नहीं जा रहा हूँ। नीचे श्वेता सहरावत को मौका नहीं मिला है, तो केवल दो प्लेयर्स चूज किए हैं बैटिंग में, स्मृति मंधाना और गैरी सैरिस, जिन पर मेरे को ट्रस्ट है। बैटिंग अपना क्लियर, चलते हैं ऑलराउंडर में। ऑलराउंडर पांच प्लेयर हैं, पांचों को मैंने रखा है। एलिसा पेरी हैं, कुछ ओवर बॉलिंग रहेगा, साथ में कंसिस्टेंट बल्लेबाज। पिछले मैच में भी मैंने बताया था सीबीसी बना सकते हो। नीचे रहेंगी सोफी डिवाइन, ज़्यादा कुछ तो इंपैक्ट नहीं डाल पाई, लेकिन ड्रॉप कभी भी नहीं कर सकते आप इतनी बड़ी प्लेयर को। ओपन करवा के देंगे, साथ में तीन से चार ओवर का बॉलिंग डाल के जा रही हैं। चाहो तो ग्रैंड लीग में या फिर स्मॉल लीग में जो रिस्क टेकर है वो सीवीसी रख सकते हो। ताइला नहीं खेली थी पिछले वाले मैच में, इनको ड्रॉप करके यहाँ पे खिलाया गया था अट्टा पट्टू को। अट्टा पट्टू का भी कोई ज़्यादा खास परफॉर्मेंस नहीं था, लेकिन फिर भी पूरे ओवर डाल के गई थी, साथ में टॉप ओपन करवा के दे रहे हैं। एक कंसिस्टेंट बल्लेबाज और साथ में कुछ ओवर बॉलिंग डालने के, दो तीन ओवर डालने के फिर से चांसेस रहेंगे, तो इनको आप सीवीसी भी बना सकते हो अपनी स्मॉल लीग और जीएल में। नीचे रहेंगे दीप्ति शर्मा, फर्स्ट बैटिंग करता है अगर यूपी वॉरियर्स का टीम तो आप कैप्टन रख सकते हो, क्योंकि फिर वहां से बैटिंग आने के भी पूरे चांसेस रहेंगे इनके। तो दीप्ति शर्मा इंपॉर्टेंट है। नीचे मोलिन्यू को मैंने ट्राई किया हुआ है, एक ओवर डेथ में डालती हैं, हो सकता है दो ओवर भी डाल के चली जाए, चार ओवर पूरे डाल के देंगे। विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज हैं और नीड पड़ने पर बैटिंग बैकअप दे के जाती है। तो ये पांच प्लेयर्स रखे हैं। नडिया डी क्लार्क नहीं खेली थी, पैरी खेलेंगे तो ये नहीं खेलेंगे भैया, ठीक है। प्लेयर्स काफ़ी अच्छी हैं, खेल जाती हैं कलर नडिया डी क्लार्क, तो आप अपनी टीम में सीधा सीधा ट्राई कर लीजिएगा। तो ऑलराउंड सेक्शन अपना यहाँ पे क्लियर हो जाता है। चलते हैं बॉलिंग में। सोफी क्लस्टन रखा हुआ विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज। पिछले वीडियो मैंने आपको बताया था कि ग्रैंड लीग में आप कैप्टन बना लीजिएगा, तीन विकेट निकाल के दिए थे, और फिर से आप सीवीसी बना सकते हो इस वाले मैच में भी अगर आपको रिस्क लेना है। नीचे मैंने जॉर्जिया वारे हमको ट्राई किया, छठवें नंबर पे बैटिंग भी रहता है और साथ में तीन से चार ओवर का बॉलिंग और डेथ में भी बॉलिंग रहता है, तो इनको मैंने अपनी टीम में रखा हुआ है। चाहो तो आप फर्स्ट बैटिंग फर्स्ट बॉलिंग करता है यूपी, तो आप वारेहाम की जगह पे राजेश्वरी गायकवाड़ को रख सकते हो। राजेश्वरी गायकवाड़ के फिर पूरे ओवर रहेंगे और विकेट निकालने के भी चांसेस रहेंगे। रेणुका सिंह ठाकुर और श्रेयंका पाटिल को ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिए। एक और जो ग्रैंड लीग के लिए अच्छी पिक बन सकती है वो है शोभा आसना, शोभना आशा, जिनको आप जीएल में जरूर से कवर कर लीजिए। पहले मैच में इन्होंने पांच विकेट निकाल के दिए थे, तहलका मचा दिया था, लेकिन उसके बाद से टोटली फ्लॉप रही है, ठीक है। अभी के लिए मैंने गैरी सैरिस को कैप्टन वाइस कैप्टन अट्टा पट्टू रखा है। आपके पास दीप्ति, डेवाइन और इसके अलावा इलिसा पेरी, ये स्मॉल लीग की अच्छी सीवीसी की चॉइसेस है पांचों के पांचों जो मैंने सर्कल की। ग्रैंड लीग में आप Smriti Mandhana, Alyssa Healy, Sophie Ecclestone, Richa Ghosh, इनको आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर से रोटेट कर लीजिएगा। तो अभी के लिए अपना डेमो टीम है, final team after toss after lineup Telegram में देंगे, तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह किसी नेक्स्ट मैच की प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.